जैसे हवा में किसी ने इत्र विखेर दिया हो और फूंक मार दी हो मेरी ओर और इस खयाल में था ही कि याद आया बड़ा अर्सा हुआ ये हवा तो अक्सर चलती है खिड़की भी वही है, फूल भी वही है, फूलों की खुश्बू भी वही है लेकिन इस जल्दबाजी भरी जिन्दगी में कमी है तो सिर्फ सुकून भरे है सास की तो मेरा नाम आप सबने सुनी लिया होगा दिव्यांज भारदवाज और अब शुरू करूँगा जो परफॉर्म करना था वो कहते हैं कि पिक्चर अभी बाकी है, तो ट्रेलर था कि उधर जाने की कोशिश करूँ उस पे कुछ लिखने की कोशिश करूँ मगर वो नहीं पाता है कि मुझे उसके सिवा कोई नजर नहीं आता मुझे उसके सिवा कोई नजर नहीं आता वो जबसे मुझसे दूर गया है घर नहीं आता मुझे उसके सिवा कोई नजर नहीं आता वो जबसे मुझसे दूर गया है घर नहीं आता और रह रह के न जाने क्यों दर्द उठता है यू तो कोई घाव नजर नहीं आता और कहते हैं कि शामें आज फ्रेंडशिप दे है और घर से दूर हूँ सभी दोस्त जो भी स्कूल के कॉलिज के थे वो सब कहीं न कहीं किसी न किसी शहर में अपने सपनों को पूरा करने में बिजी हो गए कि शामें बीता करती थी पहले दोस्तों के साथ शामें बीता करती थी पहले दोस्तों के साथ लोट के अब वो सुहाना मन्जर नहीं आता और लाख तल्खियां देते हैं लोग मुझको मुझको मुझकुराने के सिवा मुझे हुनर नहीं आता और कहते हैं कि अब जरा थोड़ा सा महौल को सोसाइटी की तरफ ले जाओंगा कि आफताब रोशन करता है महलों को आजकल वो गरीबों के दर नहीं आता और लाखों चीखे निकलती हैं उजड़ी बस्तियों से सरकार को सुनने का हुनर नहीं आता और आजकल जो महौल है और मैं हमेशा इस बात पर चोट करता हूँ कि सबके हाथों में हैं यहां पत्थर जात के लेके इनसानियत का कोई शजर नहीं आता मेरे मन में नफरत का मगर डर नहीं आता और शान थोड़े लफजों में कह देता हूं बात अपनी किस्सा गोई का मुझको हुनर नहीं आता शुक्रिया बहतरी नजमों और खजलों के लिए सब्सक्राइब करें तब सोशल हाउस को